जब भी हम stock market में एंटर होते हैं तो हमको प्रॉपर नॉलेज नहीं होती, तो इसलिए पता नहीं होता कि कौन सी कंपनीज को अवॉइड करना है और कौन सी कंपनीज में हमें इन्वेस्ट करना है। तो गलतियाँ जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा रहती हैं शुरुआत में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा छह ऐसे कॉमन मिस्टेक्स के बारे में जो हम सब करते हैं स्टॉक में इन्वेस्ट करते समय, ताकि आप उन गलतियों को पहचान पाएँ और अवॉइड कर पाएँ जितना हो सके, क्योंकि अगर आप उन गलतियों को अवॉइड कर सकेंगे तो आपके जो रिटर्न्स है वो बेहतर हो जाएंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आपका इस चैनल पे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो। तो सीधा चलते हैं अपने मिस्टेक नंबर वन पे। तो हमारी मिस्टेक नंबर वन ये है कि failing to do proper research. तो जब भी हम stock market में इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं तो हमको ज़्यादातर ऐसा होता है कि हमको कोई टिप मिल जाए और हम उस स्टॉक में इन्वेस्ट करें और हमारे पैसे बन जाएं, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो जब भी हमको कोई टिप मिलता है, रादर देन कंपनी को फर्दर एनालाइज करने करें हम उसका बिजनेस मॉडल क्या है वो देखें, उसके पास हिस्ट्री क्या है, उसके प्रमोटर्स की हिस्ट्री क्या है, उसका फ्यूचर प्रोस्पेक्ट क्या है, बजाय ये सब एनालाइज करने के हम क्या करते हैं, हम जाके स्टॉक में पैसा लगा देते हैं और इसका नतीजा क्या निकलता है, ज़्यादातर केसेस में हमें लॉस उठाना पड़ता है। लेकिन ऐसे होता क्यों है? क्योंकि इसका रीज़न ये है कि बोरोड जो कन्विक्शन है वो ज़्यादा देर तक हमारा साथ देगा नहीं stock market में। अगर तो आपका शॉर्ट टर्म व्यू है तो हो सकता है आपको बोरोड कन्विक्शन एक दो बार पैसा बना के दे दे, लेकिन लंबे समय के लिए आप बोरोड कन्विक्शन पे पैसा नहीं बना सकते stock market में। तो इसीलिए जब भी आपको किसी कंपनी के बारे में कोई टिप भी मिलती है तो बेटर ऑप्शन ये है कि जाके उस कंपनी को एनालाइज करें, उसका बिजनेस मॉडल समझें, उसके जो पास्ट हिस्ट्री है उसको देखें, उसका जो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट है, कंपनी क्या ऐसा करने वाली है जिसके जिससे उसकी आ, की कंपनी का जो ग्रोथ है वो कंटिन्यू रहेगा, और क्या कंपनी ऐसा कर रही है जो जिससे वो रिटर्न ऑन इक्विटी है जो वो अपने कंपटीटर्स के मुकाबले हाई जनरेट कर पाएगी, जो मार्जिन है वो अपने कंपटीटर के मुकाबले हाई जनरेट कर पाएगी। तो प्रॉपर रिसर्च बहुत ज़रूरी है stock market में सक्सेसफुल होने के लिए। तो हमारी मिस्टेक नंबर टू ये है कि not having a clear strategy. Stock market में सक्सेसफुल होने के लिए एक क्लियर स्ट्रेटजी का होना बहुत ज़रूरी है और हम में से ज़्यादातर लोग जब भी स्टॉक मार्केटिंग मार्केट शुरू करते हैं तो हमारे पास एक क्लियर स्ट्रेटजी नहीं होती, यानी कि हमें पता नहीं होता कि हमको हमारे जो गोल्स हैं वो क्या हैं, हमारी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी कितनी है, हमारा टाइम फ्रेम कितना है, और इसका नतीजा क्या निकलता है कि हम हर एक जगह पैसा बनाने के लिए हाथ पांव मारते हैं और ज़्यादातर केसेस में हमें लॉसेस का सामना करना पड़ता है। तो stock market में इस गलती को अवॉइड करने के लिए हमारे पास एक क्लियर स्ट्रेटजी और एक रियलिस्टिक स्ट्रेटजी होनी चाहिए। रियलिस्टिक से मतलब कि हमें ऐसे गोल्स नहीं बनाने हैं कि हमें 30-35% का रिटर्न चाहिए stock market से। वैसे केसेस में हम ज़्यादा इधर उधर जाएंगे और चांसेस यही हैं कि हम लॉसेस ही देखेंगे एट the end. तो एक क्लियर फाइनेंशियल प्लान, और हमारी जो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है वो, और जो हमारे टाइम फ्रेम है, जो हमारा टाइम फ्रेम है हमारा, उसकी क्लैरिटी होना हम हमारे लिए बहुत ज़रूरी है stock market में अच्छा करने के लिए। तो हमारी मिस्टेक नंबर थ्री ये है कि टू मच और टू लिटिल डाइवर्सिफिकेशन। तो stock market में सक्सेसफुल होने के लिए एक रीजनेबल डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़रूरी है, लेकिन हम में से ज़्यादातर लोग जब stock market में शुरू करते हैं तो या तो फिर हम बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाई कर देते हैं, यानी कि 40-50 कंपनीज में इन्वेस्ट कर देते हैं, और या फिर हम बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड पोर्टफोलियो बना देते हैं, या कि यानी कि एक दो कंपनीज में अपना सारा पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। और इन दोनों स्ट्रेटजीज में ही काफ़ी दिक्कतें का सामना करना पड़ सकता है हमको, क्योंकि अगर हम 40-50 कंपनीज में इन्वेस्ट करेंगे तो हमारे जो रिटर्न्स हैं वो stock market की जो इंडेक्स है यानी निफ्टी और सेंसेक्स उससे ज़्यादा होने वाले नहीं है। तो बेटर ऑप्शन यही है कि आप सेंसेक्स या फिर निफ्टी में पैसा लगा दीजिए तो आपको उतने रिटर्न्स मिल जाएंगे। और वहीं अगर हम एक या दो कंपनीज में इन्वेस्ट कर देते हैं तो अब क्या होगा अगर उन दोनों में एक या दो कंपनीज वो बैंकरप्ट हो जाए तो, तो हम पूरी तरह वाइप्ड आउट हो जाएंगे stock market से। तो इसीलिए एक रीजनेबल डाइवर्सिफिकेशन stock market में अच्छा करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो रीजनेबल डाइवर्सिफिकेशन से मेरा मतलब ये है कि अगर आपका पोर्टफोलियो ज़्यादा बड़ा नहीं है तो आप 10-12 कंपनीज के आसपास अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई कर सकते हैं। वहीं अगर आपको फाइनेंशियल्स की कुछ समझ है, आप कंपनीज को समझते हैं, आप उनका बिजनेस मॉडल को समझते हैं, आपको पता है कि कंपनीज में कौन सी चीज़ें देखनी है, कौन से रेशियोज देखने हैं, कौन आ, कैसे उनकी सेल्स बढ़ेंगे, आप उनकी एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ते हैं, तो आप पाँच या सात कंपनीज के आसपास भी अपना पोर्टफोलियो रख सकते हैं। वहीं अगर आपका पोर्टफोलियो थोड़ा बड़ा है तो आप हो सकता है बीस बाईस कंपनीज के आसपास रख सकते हैं अपने पोर्टफोलियो में, लेकिन 40-50 कंपनीज या फिर एक दो कंपनीज वाली स्ट्रेटजी बहुत ही ख़राब है stock market में। तो हमारी मिस्टेक नंबर फोर ये जो हम सब stock market में करते हैं वो ये है कि trying to time the market. अब stock market में एक बात कही जाती है कि दो ही लोगों को पता है कि कल stock market या अगले महीने stock market क्या करने वाला है, एक भगवान और दूसरा वो झूठा। तो ये बात बहुत ही सही है क्योंकि stock market कल क्या करेगा, अगले महीने क्या करेगा, अगले छः महीने में क्या करेगा, ये कोई भी नहीं जानता। तो बेटर ऑप्शन यही है कि मार्केट को टाइम करने के बजाय आप बिजनेस इसको देखिए। अगर कोई बिजनेस आपको अच्छा बिजनेस एक सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रहा है तो आप उसे खरीदिए, क्योंकि अगर कोई बिजनेस ऊपर से नीचे गिरता है तो आप नहीं उसे बता सकते कि वो कितना नीचे तक गिरेगा। लेकिन अगर वो गिर गिर के इस लेवल पे पहुंच गया कि जहाँ पे उसका वैल्यूएशन अच्छा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बिजनेस में, उसके जो इकॉनमीज हैं फ्यूचर में उनमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है, यानी कि फ्यूचर में जो उसके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज है उसकी डिमांड कांस्टेंट रहेगी, तो उस बिजनेस में आप इन्वेस्ट कर दीजिए और उसको तीन से पाँच साल का व्यू रखिए उस बिजनेस पे, और आप कोशिश कीजिए कि आप वही पैसा उसमें डालें जो आप दो तीन साल stock market में रख सकते हैं, क्योंकि एक से दो साल में stock market हो सकता है बिल्कुल फ्लैट रहे और इवन आपका जो स्टॉक है, जो इंडिविजुअल कंपनी है, उसका जो स्टॉक प्राइस है वो भी फ्लैट रहे। तो जब अगर मार्केट को अगर आप टाइम करने जाएंगे तो ज़्यादातर केसेस में बहुत सी अपॉर्चुनिटी आप मिस कर देंगे। तो बेटर ऑप्शन यही है कि मार्केट को टाइम ना कीजिए, मार्केट में क्या चल रहा है वो आप छोड़ दीजिए मार्केट पे, और बेटर ऑप्शन यही है कि बिजनेसेस को एनालाइज कीजिए, अच्छे बिजनेस को ढूंढिए जो सस्ते वैल्यूएशन पे हों और उनमें इन्वेस्ट करके वेट कीजिए। तो हमारी मिस्टेक नंबर फाइव ये है कि over reacting and over stressing about short term market fluctuations. तो मार्केट जो है stock market वो परसेप्शंस का गेम है, यानी कि शॉर्ट टर्म में हो सकता है मार्केट का परसेप्शन नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, और जब नेगेटिव शॉर्ट टर्म में परसेप्शन होगा मार्केट का तो अच्छी से अच्छी कंपनी की भी बुरी तरह से धुलाई होगी stock market में। तो जब भी ऐसा फ्लक्चुएशन आए तो उससे डरने के बजाय हमें उस फ्लक्चुएशन को एज एन अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि बहुत जो बहुत बहुत अच्छी कंपनीज हैं वो हमें काफ़ी चीप वैल्यूएशन पे ट्रेड करती मिलेंगी। तो जब भी आपको ऐसी सिचुएशन मिले जहाँ पे stock market बुरी तरह से पैनिक क्रिएट हो गया stock market में, तो उस सिचुएशन का फ़ायदा उठा के अच्छी कंपनीज में पैसा लगाएँ और वेट कीजिए कि कब मार्केट का परसेप्शन चेंज होगा। जब मार्केट का परसेप्शन चेंज होगा तो वो अच्छी कंपनीज आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देके जाएंगी। तो हमारी मिस्टेक नंबर सिक्स ये है कि making decision based on emotions. तो stock market में जो रिटर्न्स हैं आपके वो इस बात पे ज़्यादा डिपेंड करते हैं कि आप इमोशनली कैसे रिएक्ट करते हैं जब प्राइस गिरते हैं, रादर देन इस बात पे कि आपकी नॉलेज और आपका रिसर्च कितनी अच्छी है। तो जब भी मार्केट में कोई पैनिक का माहौल हो, कोई सिचुएशन हो, तो अभी हमें डरना नहीं चाहिए और डर के अपने stocks बेचने नहीं चाहिए। अगर हमारी कंपनीज अच्छी हैं तो वो उस सिचुएशन को पार करके उसके बाद जो बुल रन आएगा हमें अच्छे रिटर्न्स उसमें देके जाएंगी। तो ज़्यादातर हम एज एन इनएक्सपीरियंस इन्वेस्टर जब एंटर होते हैं stock market में, तो जब भी stock market क्रैश होने लगता है तो हम भी डर के अपने stocks बेच देते हैं, और जब भी market bull run bull phase में होता है तो हम हाई लेवल पे स्टॉक खरीद लेते हैं, जबकि करना हमें इसका उल्टा चाहिए। लेकिन एज एन इनएक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर हमें इस बात का पता नहीं होता शुरू में, और इस मिस्टेक को अवॉइड करना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर हम अपने इमोशंस पे कंट्रोल कर लेंगे तो जो हमारे रिटर्न्स है वो ऑटोमेटिकली इंप्रूव हो जाएंगे इन फ्यूचर। और इस पे warrenbuffet का एक कोट भी है कि be greedy when others are fearful and be fearful when others are greedy. तो इस बात को सुनते तो हम सब हैं, लेकिन अमल हम में से बहुत ही कम कर पाते हैं, और जो अमल करते हैं इस बात पे वो अच्छे रिटर्न्स बनाते हैं stock market में। तो अब आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे छह मिस्टेक्स जो हम सब करते हैं as a new investor stock market में आते समय। तो इनमें से जो ज़्यादातर मिस्टेक्स है वो हमारे बिहेवियर पे डिपेंडेंट है। तो हमें अपने बिहेवियर पे काम करना है, हमें अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखना है जब हम stock market में इन्वेस्ट करने आते हैं। तो तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज के इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और इन फ्यूचर आप इन मिस्टेक्स को अवॉइड करेंगे और stock market से एक अच्छी वेल्थ क्रिएट कर पाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इन फ्यूचर मैं आपके लिए ऐसा बहुत सा कंटेंट लाता रहूंगा। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।